श्री नरेंद्र मोदी जी भारत के लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद में पहली बार किसानों को दो दो हजार रुपए बांटेंगे। जो किसान पीएम किसान योजना से जुड़े हुए हैं उन किसानों को मोदी सरकार की तरफ से पहली बार यानी कि तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद में पहली बार किसानों को दो दो हजार रुपए सत्रहवीं किस्त के दिए जाएंगे। श्री नरेंद्र मोदी जी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद में सबसे पहली घोषणा और सबसे बड़ी घोषणा पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त से जुड़ी हुई फाइल पर हस्ताक्षर किए गए हैं। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में जुड़े हुए 9.3 करोड़ से ज्यादा किसानों को लगभग बीस हजार करोड़ रुपए बांटे जाएंगे। यानी कि तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद में श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा पहली बार पीएम किसान सम्मान निधि योजना से जुड़े हुए किसानों के बैंक खाते में सत्रहवीं किस्त के दो दो हजार रुपए डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से सीधे आधार कार्ड से जुड़े हुए बैंक खाते में भेजे जाएंगे। अगर आप भी पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त के दो हजार रुपए लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं कि प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत जिसको भी ये सत्रहवीं किस्त दी जाएगी उनको आने वाले पाँच साल तक हर साल छह हजार रुपए मिलते रहेंगे। तो इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त आपको मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। अगर आपको सत्रहवीं किस्त मिलती है तो लगातार पाँच साल तक इस पीएम किसान सम्मान निधि योजना का लाभ मिलता रहेगा। पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 18 जून 2024 को वाराणसी उत्तर प्रदेश से 9.3 करोड़ से ज्यादा किसानों के बैंक खाते में दो दो हजार रुपए वहीं बीस हजार करोड़ रुपए सीधे डीबीटी के द्वारा भेजे जाएंगे। यानी कि 9.3 करोड़ से ज्यादा किसानों के बैंक खाते में सत्रहवीं किस्त के बीस हजार करोड़ रुपए भेजे जाएंगे और प्रत्येक किसान को दो दो हजार रुपए सीधे आधार कार्ड से जुड़े हुए बैंक खाते में भेजे जाएंगे। किसानों के लिए मोदी जी की गारंटी पूरी हुई। जी हाँ साथियों, किसानों को मिलता रहेगा पीएम किसान सम्मान निधि योजना का लाभ, ये गारंटी थी और अभी पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त देकर गारंटी को पूरा किया गया। पीएम किसान सम्मान निधि योजना की अगर आप सत्रहवीं किस्त लेना चाहते हैं तो सबसे जरूरी है किसान का आधार कार्ड बैंक खाते से जुड़ा हुआ होना चाहिए। साथ ही आधार कार्ड से जुड़े हुए बैंक खाते में डीबीटी सक्रिय होना चाहिए, डीबीटी एक्टिव होना चाहिए। साथ ही जिन किसानों ने पीएम किसान योजना के अंतर्गत अभी तक ई केवाईसी नहीं की है तो वो ई केवाईसी कर लें ताकि उनको पीएम किसान सम्मान निधि योजना के साल के छह हजार रुपए मिलते रहे। आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप ई केवाईसी कैसे कर सकते हैं, साथ ही पीएम किसान सम्मान निधि योजना का फॉर्म का स्टेटस आप कैसे चेक कर सकते हैं, पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत आपको सत्रहवीं किस्त के दो हजार रुपये मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे, आप ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं। सबसे जरूरी पीएम किसान सम्मान निधि योजना में एलिजिबिलिटी स्टेटस है जिसमें आपका लैंड सीडिंग में यस होना चाहिए, ई के वाई सी स्टेटस में यस होना चाहिए, Aadhaar bank account seeding status में यस होना चाहिए। अगर इन तीनों में से किसी में भी नो है तो इसका मतलब पीएम किसान सम्मान निधि योजना की 17वीं किस्त आपको नहीं दी जाएगी। तो दोस्तों पीएम किसान सम्मान निधि योजना की 17वीं किस्त का इंतजार कर रहे करोड़ों किसानों का इंतजार 18 जून 2024 को समाप्त हो जाएगा। यानी कि 18 जून 2024 को पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 9.3 करोड़ से ज्यादा किसानों के बैंक खाते में 17वीं किस्त के डीबीटी के द्वारा दो दो हजार रुपए सीधे किसान के आधार कार्ड से जुड़े हुए बैंक खाते में भेजे जाएंगे। अब हम आपको बताते हैं कि आपको 17वीं किस्त के 2000 रुपये मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे, आप ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं। सबसे पहले जिन किसानों ने ई के वाई सी नहीं की है वो अपनी ई के वाई सी घर बैठे अपने मोबाइल से कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको पीएम किसान योजना का ऑफिशियल पोर्टल ओपन कर लेना है। फार्मर्स कॉर्नर में मिलता है ई के वाई सी, इस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों हम ई के वाई सी पर क्लिक करेंगे तो आधार कार्ड नंबर पूछे जाएंगे और यहाँ पर ओ टी पी के द्वारा ई के वाई सी की जाएगी। तो जिस किसान की ई के वाई सी नहीं हुई है वो किसान अपना आधार नंबर टाइप करेंगे, सर्च पर क्लिक करेंगे, मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, मोबाइल नंबर पर ओ टी पी भेजेंगे, उसके बाद में आधार कार्ड से जुड़े मोबाइल नंबर पर ओ टी पी भेजेंगे, वेरीफाई करेंगे और O T P based e K Y C successful हो जाएगी। तो जिन किसानों की ई के वाई सी पहले से सक्सेसफुल है या फिर ई के वाई सी अभी की है, तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना की 17वीं किस्त के 2000 रुपये आपको 18 जून 2024 को मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे, तो यहाँ पर ये जानने के लिए नो योर स्टेटस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही नो योर स्टेटस पर क्लिक करेंगे तो पीएम किसान सम्मान निधि योजना में जिस भी किसान ने फॉर्म भरा है, जो भी किसान जुड़ा हुआ है, उसके रजिस्ट्रेशन नंबर पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर हमें रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद में ये कैप्चा कोड यहाँ पर मिलते हैं, ये हमें यहाँ पर टाइप कर देना है। उसके बाद में गेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। तो जो पीएम किसान सम्मान निधि योजना से जुड़े मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आएगा। अगर आपको ये नहीं पता है कि रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है तो यहाँ पर आपको मिलता है नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर, इस पर हमें क्लिक कर देना है। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए हमें रजिस्ट्रेशन नंबर पता नहीं है तो नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम रजिस्ट्रेशन नंबर दो नंबरों से सर्च कर सकते हैं, जैसे मोबाइल नंबर और आधार नंबर। इन दो नंबरों की मदद से हम अपना रजिस्ट्रेशन नंबर सर्च कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर हम यहाँ पर मोबाइल नंबर सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद में मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, कैप्चा कोड यहाँ पर टाइप करेंगे और गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। तो हमने यहाँ पर जो भी मोबाइल नंबर टाइप किया है उस पर ओटीपी आएगा, ओटीपी हमें यहाँ पर टाइप कर देना है और गेट डिटेल्स पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम गेट डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो जो भी किसान है जिसके भी ये मोबाइल नंबर पीएम किसान योजना में जुड़े हुए हैं उसका नाम और रजिस्ट्रेशन नंबर इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर हमें रजिस्ट्रेशन नंबर कॉपी कर लेना है। रजिस्ट्रेशन नंबर कॉपी करने के बाद में बैक वाले बटन पर क्लिक कर देना है। तो पीएम किसान योजना के होम पेज पर हम फिर से आ जाएंगे। नो योर स्टेटस पर क्लिक कर देंगे। अभी हमने जो रजिस्ट्रेशन नंबर कॉपी किया है वो पेस्ट करेंगे। यहाँ पर जो टेक्स्ट कोड दिए गए हैं वो यहाँ पर टाइप करेंगे, गेट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे तो पीएम किसान सम्मान निधि योजना में जुड़े हुए किसान के मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। ओटीपी।
हमें यहाँ पर टाइप कर देना है और गेट डाटा पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों हम गेट डाटा पर क्लिक करेंगे तो पीएम किसान सम्मान निधि योजना के फॉर्म का स्टेटस इस तरह से ओपन हो जाएगा। पीएम किसान योजना में जो भी किसान के हमने यहाँ पर डिटेल्स भरी है, जिसके भी मोबाइल नंबर भरे हैं, उसकी सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन मिलेगी, यानी कि किसान के रजिस्ट्रेशन नंबर, किसान का नाम, कब रजिस्ट्रेशन किया है, यहाँ पर फादर नेम, स्पाउस नेम या फिर गार्जियन का नाम मिलेगा। उसके बाद में पूरा एड्रेस और मोबाइल नंबर मिलेगा। दोस्तों पर्सनल इन्फॉर्मेशन में किसान का नाम और किसान के फादर का नाम जमाबंदी और आधार कार्ड के अनुसार ही होना चाहिए। उसके बाद में एलिजिबिलिटी स्टेटस है, सबसे ज़रूरी यही है। यहाँ पर हमें यह पता चलता है कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त हमें मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, यानी कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत हम पात्र हैं या फिर नहीं है। तो यहाँ पर लैंड सीडिंग में यस होना चाहिए, ई के वाई सी स्टेटस में यस होना चाहिए, Aadhaar bank account seeding status में यस होना चाहिए। अगर हमें यह चेक करना हो कि हमारे कौन से बैंक खाते की डिटेल्स जुड़ी हुई है तो यहाँ पर आपको बैंक का नाम मिल जाएगा और अकाउंट के लास्ट के चार नंबर मिल जाएंगे। यहाँ पर पेमेंट मोड में भी आधार होना चाहिए। अगर यहाँ पर पेमेंट मोड में अकाउंट दिया गया है तो इसका मतलब पीएम किसान सम्मान निधि योजना की किस्तें आपके बैंक खाते में नहीं मिल रही है, आपके बैंक खाते में आधार कार्ड नहीं जुड़ा हुआ है। अगर एलिजिबिलिटी स्टेटस में यहाँ पर लैंड सीडिंग में यस की जगह नो लिखा हुआ है तो इसका मतलब पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत भूमि विवरण को सत्यापन नहीं किया गया, या तो किसान के नाम से भूमि नहीं है या फिर भूमि में जो किसान का नाम है वो सही नहीं है। तो लैंड सीडिंग में यस करवाने के लिए अपने संबंधित क्षेत्र के पटवारी से संपर्क करके संबंधित दस्तावेज जमा करवाकर लैंड सीडिंग करवा सकते हैं। अगर आधार बैंक अकाउंट सीडिंग में नो है तो अपने संबंधित ब्रांच में जाइए, जहां पर भी आपने खाता खुलवाया उस बैंक की ब्रांच में जाना है, आधार कार्ड की फोटोकॉपी जमा करवाना है, आधार कार्ड को बैंक खाते में जुड़वाना है और डीबीटी सक्रिय करवाना है। पीएम किसान योजना का अगला स्टेप है लेटेस्ट इंस्टॉलमेंट्स डिटेल्स, यानी कि वर्तमान में पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत अब तक आपको कितनी किस्तें दी जा चुकी है और सत्रहवीं किस्त आपको मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, यहाँ से भी आप पता कर सकते हैं। तो इस किसान को अब तक पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत तेरह किस्तें मिल चुकी है। आपको अब तक पीएम किसान योजना के अंतर्गत कितनी किस्तें मिल चुकी है जल्दी से कमेंट करके बताएं। तो यहाँ पर इस किसान को तेरह किस्तें मिल चुकी हैं और सत्रहवीं किस्त के रूप में चौदहवीं किस्त इस किसान को दी जाएगी, यानी कि पीएम किसान योजना के अंतर्गत सत्रहवीं किस्त मिलेगी, लेकिन इस किसान को चौदह नंबर किस्त मिलेगी क्योंकि इस किसान के द्वारा लेट फॉर्म भरा गया है। और अट्ठारह जून दो हज़ार चौबीस को इस किसान को दो हजार रुपये मिल जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर पेमेंट स्टेटस में R F T signed by state दिया गया है, यानी कि रिक्वेस्ट फॉर ट्रांसफर के लिए ऑर्डर जारी हो चुका है। जिन किसानों ने पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत हाल ही में फॉर्म भराया तो यहाँ पर आपको मिलता है status of self registered farmers, इस पर हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद में आधार नंबर पूछे गए हैं तो आधार नंबर किसान के टाइप करेंगे, यहाँ पर कैप्चा कोड दर्ज करेंगे, सर्च पर क्लिक कर देंगे।
जिन किसानों ने हाल ही में पीएम किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत फॉर्म भरा है, उस किसानों का स्टेटस इस तरह से मिलेगा। तो इस स्टेटस का आपको प्रिंट निकलवा लेना है। उसके बाद में आधार कार्ड, जमाबंदी संबंधित दस्तावेज अपने क्षेत्र के पटवार मंडल है वहां पर जमा करवा देना, अपने क्षेत्र की तहसील में जमा करवा देना है। तो यहाँ पर जो आपका pending for approval at sub district या फिर ब्लॉक लेवल है, यहाँ से अप्रूव्ड हो जाएगा। तो पीएम किसान योजना में नए फॉर्म भरने वाले किसानों को भी रुपए मिलने शुरू हो जाएंगे। अब हम आपको सूची दिखाते हैं। बेनिफिशियरी लिस्ट पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर सबसे पहले राज्य का नाम, डिस्ट्रिक्ट का नाम, सब डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक, विलेज का नाम सेलेक्ट करेंगे और गेट रिपोर्ट पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ से आप ये चेक कर सकते हैं कि हमारे गाँव में किन किन किसानों को पीएम किसान सम्मान निधि योजना की 17वीं किस्त के दो दो हजार रुपए दिए जाएंगे। तो दोस्तों, आज हमने आपको बताया है कि श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद में पहली बार पीएम किसान सम्मान निधि योजना की 17वीं किस्त के दो हजार रुपए सीधे किसानों के बैंक खाते में भेजे जाएंगे। उम्मीद करते हैं आज की जानकारी अच्छी लगी। मिलेंगे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।